लोकसभा चुनावों का बिगुल कभी भी बज सकता है और कभी भी लोकसभा चुनावों की घोषणा हो सकती है। और फिलहाल इसी का एक हिस्सा है जो महाराष्ट्र के मुंबई में इलेक्शन कमीशन की एक बैठक चल रही है, जिसमें महाराष्ट्र के जिलों के तमाम कलेक्टर्स, आईपीएस और पुलिस ऑफिसर्स जो हैं वो यहाँ पर मौजूद हैं। इलेक्शन कमीशन के डेप्यूटी कमिश्नर नितेश व्यास इस मीटिंग को सुपरवाइज कर रहे हैं और उन्हीं की अध्यक्षता में ये बैठक चल रही है। ये बैठक दो दिन चलने वाली है, 17 जनवरी और 18 जनवरी, और आज इस बैठक का पहला दिन है। हर महाराष्ट्र में 36 जिले हैं और 36 जिलों का सुपर 36 जिलों की जानकारी लेने के लिए और किस तरीके से लोकसभा चुनावों की तैयारियां वहां पर हो रही हैं और क्या तैयारियां करनी चाहिए, इसकी बैठक यहां पर फिलहाल हो रही है। जैसे कि 2019 में कितने प्रतिशत वोटिंग हुई और 2019 से 2024 तक कितने प्रतिशत मतदाता बढ़े, उनकी एवरेज एज क्या है, क्रिमिनल का बैकग्राउंड क्या है, कितने वेपन्स जो हैं उनके जिले में डिपॉजिट किए गए और कितने वेपन्स की संख्या 2019 से 24 तक बढ़ी है, इन सब चीजों का आकलन जो है वो किया जा रहा है। इन सब चीजों की जानकारी इलेक्शन कमीशन ले रहा है और इसी के मुताबिक वो सुझाव दे रहे हैं। यानी एक बात तो तय है कि जैसे ही ये बैठक कल खत्म होगी वैसे ही महाराष्ट्र के तमाम ब्यूरोक्रेट्स इलेक्शन मोड पर चले जाएंगे और इलेक्शन मोड शुरू होते ही कभी भी चुनाव आ सकते हैं और चुनाव की तैयारियों में सारी यंत्रणा लग जाएंगी। कैमरामैन वैभव कनगुटकर के साथ दीपेश त्रिपाठी, आज तक, मुंबई।